Hi, welcome to Civil Modules. So आज की इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करेंगे trigonometrical levelling. ठीक है, तो ये है trigonometrical levelling का सेकंड केस जिसमें base of the object is inaccessible. और इसमें ये पहला पार्ट है when the instrument stations are in same vertical plane as object. Okay, so being in same vertical plane इसका क्या मतलब है कि सपोज ये हमारा स्ट्रक्चर हो गया कोई भी, और इस स्ट्रक्चर की हमें हाइट निकालनी है, राइट। अब मान लो हमने कोई एक चेन बिछा दी है between instrument and this structure. अगर हमने इंस्ट्रूमेंट यहाँ प्लेस कर रखा है और उसके बाद दूसरी बार जो इंस्ट्रूमेंट है सेम इसी चेन के ऊपर हम लोग इस्टेब्लिश कर रहे हैं, तो इसका मतलब क्या है कि ये जो इंस्ट्रूमेंट्स हैं they are in same vertical plane. Okay, लेकिन अगर कोई हमने इंस्ट्रूमेंट यहाँ पर इस्टेब्लिश कर दिया या इधर इस्टेब्लिश कर दिया तो इसका मतलब these instruments they are not in same vertical plane. ठीक है, तो इसका मतलब यही है कि सेम vertical plane में क्या है, ये दोनों इंस्ट्रूमेंट्स और ऑब्जेक्ट ये एक सेम लाइन में आते हैं। ओके, चलो अब आगे बढ़ते हैं। अब मान लो ये हमारी टेरेन है कोई, ठीक है, ये टेरेन बना दी हमने और ये हमारा हो गया ऑब्जेक्ट जिसकी हमें elevation फाइंड करनी है। ठीक है, तो इस लेवल की हमें elevation फाइंड करनी है। अब ये देखो हमें क्या है, हॉरिजॉन्टल डिस्टेंस चाहिए बिटवीन इंस्ट्रूमेंट एंड ऑब्जेक्ट। ठीक है, तो ये इंस्ट्रूमेंट हमने यहाँ इस्टेब्लिश कर दिया, लेकिन अब डायरेक्ट हॉरिजॉन्टल डिस्टेंस तो हम ले नहीं सकते यहाँ से लेके यहाँ तक, राइट, क्योंकि ये जो टेरेन है ये ऐसी है। तो इसका मतलब क्या है, इंस्ट्रूमेंट का जो बेस है वो INACCESSIBLE है, हम लोग डायरेक्टली ये डिस्टेंस फाइंड नहीं कर पा रहे हैं। ओके, सो अब यहाँ से लेके यहाँ तक ये जो हॉरिजॉन्टल डिस्टेंस है वो है कैपिटल डी, और इंस्ट्रूमेंट से इसकी सेंटरिंग लेवलिंग सब हो चुकी है और पास में एक पॉइंट है जो है कि बेंचमार्क है, और बेंचमार्क के ऊपर अगर हम लोग स्टाफ रखते हैं तो इंस्ट्रूमेंट ने पहले क्या किया है, इस स्टाफ को साइड किया, तो इससे क्या मिला हमें, बैक साइट। ठीक है, अब बेंचमार्क प्लस बैक साइट क्या होता है, equals to height of the instrument. ठीक है, तो अब हमें ये हाइट ऑफ द इंस्ट्रूमेंट ये मिल चुकी है, राइट। तो ये जो लाइन है इसको क्या बोलते हैं, लाइन ऑफ साइट, ठीक है। तो ये हमारी क्या है, हॉरिजॉन्टल लाइन है। तो इस पॉइंट को नीचे एक्सटेंड कर लेते हैं। अब इंस्ट्रूमेंट से हमने इसके टॉप पॉइंट को साइट किया, ठीक है। ये लाइन ऑफ साइट यहाँ पर जा रही है, ये टॉप पॉइंट पे, और ये जो एंगल फॉर्म हुआ ये है हमारा अल्फा, राइट। अब ये अल्फा है और यहाँ से लेके यहाँ तक ये जो डिस्टेंस है ये हो गया हमारा एच वन, एच वन भी नहीं, जस्ट सिंपली एच, ठीक है। तो ये वाला ट्रायंगल जब हम लोग कंसीडर करते हैं, ये इंस्ट्रूमेंट है हमारा ए और ये हमारा हो गया बी, ये हो गया बी डैश और यहाँ लिख देते हैं B double dash, right. So triangle B A B double dash, ठीक है, ये ट्रायंगल ले रहे हैं। तो इसमें क्या है, H is equal to D tan alpha, right. अब डी अननोन है, एच भी हमें निकालना है, राइट। तो हम डायरेक्टली नहीं जा सकते हैं, तो हम लोग क्या करते हैं, इंस्ट्रूमेंट को शिफ्ट कर लेते हैं एक दूसरी पोजीशन पे। हमने इंस्ट्रूमेंट को शिफ्ट करके यहाँ पर ले आए। अब ये इस पोजीशन से और इस पोजीशन के बीच में जो डिस्टेंस है उसको डिनोट करते हैं बी, ठीक है। तो ये बी जो है हमने मेजर कर लिया है बाय यूजिंग चेन और टेप, ये बी हमारे पास ये नोन है। अब इसकी सेंटरिंग लेवलिंग तो पहले ही कर दी, और इसका जो हाइट ऑफ इंस्ट्रूमेंट है, ठीक है, हाइट ऑफ इंस्ट्रूमेंट सेम, ठीक है, इस केस में ये जो हाइट ऑफ इंस्ट्रूमेंट है ये सेम है, राइट। अब यहाँ से हमने इस पॉइंट को साइट किया और ये जो एंगल आया ये है हमारा बीटा, ठीक है। तो इसको क्या डिनोट करते हैं, ये हो गया ए बी और ये हो गया सी। अब ट्रायंगल बी सी और B dash, B double dash, तो इसमें हो गया H equal to D plus B tan beta, ठीक है। तो ये दो इक्वेशन होगी हमारी। अब देखो ये है इक्वेशन वन और ये है इक्वेशन टू, दोनों को इक्वेट कर दो, D tan alpha is equal to D plus B tan beta. क्या अननोन है इसमें, ये कैपिटल डी, ये अननोन है, राइट। तो इसको सिंप्लीफाई कर दो, D tan alpha equal to D tan beta plus B tan beta, ये इधर चला जाएगा तो रिजल्टेंट जो आएगा D equals to B tan beta upon Tan alpha minus tan beta, ठीक है। तो ये होगी हमारी पहली इक्वेशन। अब ये देखो बी हमने फाइंड कर लिया, अल्फा बीटा ये इंस्ट्रूमेंट से मिल जाते हैं, राइट। तो इसको पुटअप कर दो, ये कैपिटल डी आ जाएगा आपका। अच्छा, अब डी आ गया, आपको क्या निकालना है, एच निकालना है वर्टिकल। तो एच के लिए ये जो डी है, put in equation one, equation one, so H हो जाएगा हमारा ये डी टेन अल्फा, तो यहाँ लिख देते हैं B tan alpha tan beta upon tan alpha minus tan beta, ठीक है। तो ये हो गया हमारा दूसरे इक्वेशन। अब देखो डी निकल चुका है, अब एच निकल चुका है। ऑब्जेक्टिव क्या है हमारा, एट द एंड हमें करना क्या है, हमें बताना है कि ये जो पॉइंट है, ये पॉइंट, इसका elevation क्या है, ठीक है। तो मतलब इसका वर्टिकल डिस्टेंस कितना है फ्रॉम मीन सी लेवल, ठीक है। तो elevation of point B, elevation of point B कितना होगा, अब ये देखो बेंचमार्क प्लस बैकसाइट, ये लाइन आ गई, और इस लाइन में इतना ये वर्टिकल डिस्टेंस एच ऐड कर दो तो यहाँ पर आ गए, ठीक है। तो रिजल्टेंट है benchmark plus backsight plus H, तो इससे मिल जाएगा आपको elevation of point B. So अब हम लोग क्या करते हैं, एक न्यूमेरिकल करते हैं इसी के ऊपर, ठीक है। मान लो आपको टेरेन जो है वो सेम दे रखी है इस तरह से, ऑब्जेक्ट यहाँ पर है और यहाँ पर हमने इंस्ट्रूमेंट यहाँ इस्टेब्लिश कर दिया, पास में ये हो गया बेंचमार्क, और सिंप्लिसिटी के लिए बेंचमार्क ले लिया हमने 100 मीटर, और इस बेंचमार्क के ऊपर स्टाफ रख दिया, और स्टाफ की जो रीडिंग आई वो आई 1 मीटर, ठीक है। तो ये जो रीडिंग है ये हमारी क्या है, back sight, back sight equal to 1 metre. तो हाइट ऑफ इंस्ट्रूमेंट क्या होगा, 100 plus 1, benchmark plus back sight, 101 metre. तो मतलब ये वाली जो लाइन है ये 101 मीटर की है। अब इंस्ट्रूमेंट से हमने इसके टॉप को ऑब्जर्व किया, ओके, सो मान लो ये एंगल आया आपका 15 डिग्री, ठीक है, डी अननोन है और एच भी हमें ये फाइंड करना है, राइट। सो मैं इसके अंदर फॉर्मूलेज को डायरेक्टली यूज़ नहीं कर रहा हूँ क्योंकि इसको याद करने की ज़रूरत नहीं है। आप न्यूमेरिकल का जो प्रॉब्लम स्टेटमेंट है वो पढ़ो, फिगर ड्रॉ करो और इसको इसी तरह से आप आ, करना स्टार्ट करो, राइट। सो इसके अंदर भी जो हाइट होगी, height is equal to D tan 15 degree, और इंस्ट्रूमेंट को दोबारा सेटअप कर दो at a known distance of से 10 मीटर, इन दोनों के बीच में 10 मीटर का डिफरेंस है, राइट। और हाइट ऑफ इंस्ट्रूमेंट दोनों में सेम है। यहाँ से इसको ऑब्जर्व किया और एंगल आया नाइन डिग्री, ओके। सो इस केस में h equal to D plus ten into tan nine degree, दोनों को इक्वेट कर दो, D tan fifteen degree equals to D plus tan tan nine degree, equate कर दो और उसके बाद ये आएगा tan nine degree divided by tan fifteen degree minus tan nine degree. So 10 into tan 9 degree divided by tan 15 minus tan 9 degree, ये आया आपका 14.45 5 मीटर, ठीक है। सो ये डिस्टेंस निकल गया आपका 14.45 मीटर। अब आपको क्या करना है, एच निकालना है, तो इसको इस इक्वेशन में डाल दो, h is equal to D tan 15, so 14.45 tan 15 degree, so 14.45 into tan 15 degree, ये आ गया 3.871, 3.871। तो ये वाली वैल्यू 3.871, ठीक है। सो ये आपका हो गया आपका पी पॉइंट। तो elevation क्या होगा, elevation of P equals to benchmark plus back sight, okay, plus H, 100 plus 1 plus 3.871, बस ऐड कर दो, ये हो गया 101 Hundred and four point eight seven one metre. ठीक है, सो इस तरह से ये आपको फाइंड करना है। सो नेक्स्ट वीडियो में हम लोग डिस्कस करेंगे when it is not possible to establish instrument in same vertical plane. Okay, so next video में मिलते हैं आपसे। So thank you, thanks for watching this video.